लगतार आप बने रहें तरंटोडी फो नीउस पर ऐसे खास खबरों के साथ और हम चलेंगे एक तरफ अभी लंच हुआ है बच्चों का खाना बट रहा है और खाने की तरफ थोड़ी से बढ़ेंगे देखेंगे कि खाना कैसे मिल रहा है उनको क्या खाने की सती है और क्या खाना सही है या नहीं वो भी देखते हैं लगतार आप देख रहे हैं तरंगडी फोनीव पर जो चीजें हैं यहां पर बच्चे हैं और बच्चे जो है अभी लंच में खाना खाए हैं और खाने में क्या बना था खाना कैसा रहा ये तो हम इनी से बच्ची दिखाई दे रही है bottle में पानी लिए पहले तो आप इधर आओ बेटा क्या नाम है आपका अंजली खुरी अच्छा खाना मिला आपको कैसा खाना था अच्छा था अच्छा था क्या क्या खाया आपने दाल चावल बस कुई अचार चटनी पापड और कुछ कुछ नहीं कभी और चीज़े मिलती हैं दाल चाबल के लावा कल क्या खाय था आपने भूल गई क्यों बेटा भूल गई आप क्या कल खाय थे अच्छा ये पानी का फॉटल लेकर आते हो यहां हैंड पॉम से नहीं मिलता आपको पानी इधर आओ आओ आप है इधर हो इधर आओ अरे इधर आओ थाली लेके हम भी हमिघालीं काते इधर ऑओ काकिया हुआ कि भिन लगी रहती है हाँ तो हैंड पंपे हाँ पानी साफ रहता उसका हाँ तो इतना लाल-लाल पानी मैंने देखा वहां पे कर एक बहुत पठकते हैं तो बहुत लल लल चलता है ठाइब के अब अब हैंवान पठकता गुंग्ते कि निपोस्कुण classification है यहां अच्छा कभी खाना ओर कुछ मिलता है पर यहीं स्परीज सीकन जैसे कभी खीर मिल जाये मिल जाये कभी ऑपड़र मिल जाये पापड मिल जाय अब नहीं मिलता पहले मिलता था नहीं पहले भी नहीं मिला कभी सर इसको कौन देखता है सर इसको मतलब बच्चों के लिए सिर्फ डाल चावाली नहीं बहुत सारी चीजें आती है सवर्जे सर्म तो यहां के विक वस्था समूक ऐसे सर देख रहा है क्या मतलब यहां पर लोग भी करतें कि बच्चों को क्या खाना चाहे हैं लेकिन ताल मेल बना लिए तो बच्चों को कुछ भी खिला देंगे खिलाते ही रहते हैं। हम लोग लिखते हैं लेकिन उसका रिजल्ट कुछ नहीं है। वहां से लिखके आ जाता है कि आपके अनुबंध के आधार पर इनको दिया जाता है अनुबंध हमसे कभी करें होगा आज तक क्या करें। अब लिखित में आप कितने लोगों का सीख नेचर जाता है यहां से अगर आपने लिखित में दे दिया उसे या फिर जाच आपने माग लिया कि यहां पर इस तरीके की बेवस्थाएं हैं तो कितने लोगों की सहमती रहती है इसे तो आपको नहीं लगता कि यहां पर जो और पैसा भजट पास होता है सारी चीज़े आती है यहां पर तो सिर्फ दाल और चावल ही क्यों वो भी चावल मैंने देखा अभी कि चावल की क्या है तो इस तरीके से बच्चों को खाना मिलेगा अब उसमें तो हम लोग मजबूर है उपर वाले कुछ हमा हम लोगों की सुनते नहीं तो क्या करेंगे हम आप प्राइमरी टीचर है बड़ी नाजू की सिती है इसको जरूर देखना होगा और आप लोगों को सबसे बड़ी चीज की आज ये देखकर पता चला होगा कि ये भाजपा सरकार हो या कांग्रेज सरकार हो या सरकार कोई भी हो उपर से चलने बस्ते नहीं होता नीचे की अस्तर भी देखना पड़ता है कि आखिर में चल क्या रहा बेवस्ताएं क्या है एक छोटी सी बच्ची से पूछने के बाद पता चल रहा है कि क्या सिती है सर ने भी बताया कि आखिर में यही हमेशा रहता है कभी कभार मा लिज्ये कि 26 जन्वरी आ गई तो इनको पूड़ी और और क्या मिल जाता होगा कभी खीर पूड़ी मिल जाती होगी बागी को कोई बेवस्ताएं नहीं यह सारी चीजें आप देख पा रहे है और इसकी जांच जरूर करनी चाहिए इस पर हम भी बात करेंगे आखिर में कहां पे गलती हो रही और कहां पर यह सुधार की जरूरत है बनेर ऐसे ही तरक दोड़ी फोनिस पर मैं मिलता हूँ फिर से आपसे जलती नमस्कार चैहें